Friends, subscribe our channel and press bell icon for new videos. Hello friends, types of column एक इम्पोर्टेंट टॉपिक हो जाता है इंटरव्यू पर्पसेस के लिए या एग्जाम पर्पज के लिए। अब आपने Column पता है Column क्या होता है, अब उसमें क्या होता है, दो टाइप के Column हो जाते हैं, तो वो कौन-कौन से होते हैं, कैसे उनको हम डिवाइड करते हैं, कैसे उनको हम डिफ्रेंशिएट करते हैं, वही इस वीडियो में बात करेंगे। फ्रेंड्स, मैं हूं Ankit Prajapati, स्वागत है आपका अपने चैनल engineering Guru में। तो फ्रेंड्स, आज हम बात करने वाले हैं types of column की। देखिए Column क्या होता है आपको पता है, compressive member होता है जो हमारा लोड ट्रांसफर करता है बीम स्लैब का टू दी फाउंडेशन। ये तो हमारी एक बेसिक डेफिनेशन होगी, compressive member होता है। और ये क्या होता है, इसके लिए स्लेंडरनेस क्या होता है, Strut में क्या डिफरेंस होता है, pedestal में क्या डिफरेंस होता है, वो सब मैंने पिछली लास्ट वीडियो में बताया हुआ है। उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से जाके पढ़ सकते हैं। ओके, वहां से जाके उसको देख सकते हैं। अब बात करते हैं हम types of column की, क्या होते हैं। देखिए मेनली यहाँ पे सबसे पहले देख लिए, मैं बता देता हूँ स्लेंडरनेस रेशियो मोस्ट इंपोर्टेंट होता है इसके लिए। स्लेंडरनेस रेशियो क्या होता है वो हमको पता है। स्लेंडरनेस रेशियो जो होता है हमारा वो होता है L effective upon least lateral dimension. अब देखिए यहाँ पे मैंने एक क्रॉस सेक्शन काट के दिखाया हुआ है आपको, देखिए ठीक है, क्रॉस सेक्शन दिख रहा है एक्स एक्सिस के वाई एक्सिस में, ठीक है। ये बी इसकी विड्थ है, ये इसकी डेप्थ है। अगर मैं ऊपर से देखूं, अगर मैं अपने Column को, ठीक है, ये मेरा, ये मेरा अगर सपोज Column आपको फ्रंट व्यू दिख रहा है उसका, अगर मैं इसको ऊपर से देखूं, यहाँ से, इस यहाँ से मेरी आंख है, अगर मैं यहाँ से इसको देख रहा हूँ तो मेरा कुछ इस सेक्शन को दिखेगा। ओके, अब बात करता हूँ मैं types of column मेरे एक्चुअली दो होते हैं, short column और long column. अब क्या होता है देखिए, अगर मेरे पास इफेक्टिव लेंथ केवल एक है, मेरे पास केवल एक ही इफेक्टिव लेंथ है, ओके, तब क्या होगा, इफ स्लेंडरनेस रेशियो, जो कि स्लेंडरनेस रेशियो मैं बता चुका हूं आपको, effective length upon least lateral dimension is less than 12 है। देखिए मैं थियोरेटिकल बात नहीं कर रहा हूं, मैं on the, on the point बात कर रहा हूं, ठीक है। सीधी आप इंटरव्यू में कैसे किसी को बता सकते हैं वो केवल पॉइंट्स पे मैं सीधी बात करूँ। अगर आप सोचे कि मैं डेफिनेशंस क्या होते हैं ये सब पे हम बात नहीं कर रहे हैं, हम टाइम वेस्ट नहीं करने वाले हैं। देखिए तो अगर ये लेस देन 12 है तो मेरा होगा short column, होगा ही होगा। ओके, अगर मेरा स्लेंडरनेस रेशियो अगर एक ही इफेक्टिव लेंथ दी हुई है किसी Column के लिए, तो मेरा स्लेंडरनेस रेशियो अगर मेरा इज ग्रेटर देन 12 है तो मेरा वो long column होगा। देखिए ये तो हो गया सिंपल, अगर ऐसे है तो हमारा इसको हम ऐसे बता देंगे। But if we have two effective length, one in about X direction and other one in about Y direction, अगर एक मेरी एक्स एक्सिस के अबाउट मिल जाती है हमको इफेक्टिव लेंथ, एक हमको वाई एक्सिस के अबाउट मिल जाती है इफेक्टिव लेंथ, तब हमारे लिए थोड़ा क्रिटिकल हो जाता है फाइंड करना कि short column है या long column है। ठीक है, अगर क्वेश्चन आप करने जा रहे हैं पेपर में, कॉम्पिटिशन एग्जाम में, कहीं पे भी, तो भी आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो क्या होता है देखिए, अब मैं बताता हूँ। देन अबाउट एक्स एक्सिस, देखिए हमने एक्स एक्सिस के अबाउट जो हमने लिया इफेक्टिव लेंथ, उसको हम बोल देंगे L X C, effective length about X axis. A lateral dimension about X axis is a D. देखिए ये मेरा है एक्स एक्सिस है, इसके लेटरल में परपेंडिकुलर बोले तो इसके लेटरल में क्या डायमेंशन है डी, ये लेटरल डायमेंशन इसकी डी हो गई। और मेरा वाई एक्सिस है, इस वाई एक्सिस के परपेंडिकुलर मतलब लेटरल डायरेक्शन में क्या हो गया हमारा, क्या हो गई वो डायमेंशन होगी बी। तो देखिए मैंने यहीं पे वही दिखाया हुआ है, about Y axis the effective length is L Y E और about Y axis is the lateral dimension is a B. यहाँ पे डी हो गया उसके अबाउट। ओके, स्लेंडरनेस रेशियो पता है मेरे को, L effective is upon L L D means least lateral dimension. अब आगे बात करते हैं, अगर हमारे पास दो लेटरल डायमेंशन या दो इफेक्टिव लेंथ्स हों तब क्या करेंगे। ओके, तो फ्रेंड्स इस केस में हम क्या करेंगे, short column या इस पहले हम short column की बात कर लेते हैं। देखिए slenderness ratio about X axis find करेंगे तो L X C effective length about X axis upon lateral dimension about X axis ये फाइंड करेंगे, और S R Y means slenderness ratio about Y axis find करेंगे, L Y E upon B. Okay, अगर दोनों लेस देन हैं, दोनों ही होने चाहिए, एक नहीं दोनों ही, अगर दोनों ही बारह से कम है तब हमारा वो होगा short column. ओके, अगर दोनों ही स्लेंडरनेस रेशियो एक्स एक्सिस के अबाउट भी वाई एक्सिस के अबाउट भी अगर लेस देन ट्वेल्व है तो हमारा होगा short column. देखिए यहाँ पे मैं दिखाया हुआ है S R X and S R Y is less than twelve, then हमारा short column होगा। देखिए यहाँ पे भी मैंने दिखा हुआ है S R X upon twelve, ये दोनों ट्वेल्व से। ओके, अगर मैं बात करूँ long column की, if slenderness ratio about X axis is equal to effective length about, effective length about X, X axis upon lateral dimension about X axis is a D and slenderness ratio about Y axis is equal to L Y E upon B, both, अगर ये दोनों ही, अगर या फिर इन दोनों में से कोई एक भी, ये दोनों ही फैक्टर या इन दोनों में से कोई एक फैक्टर भी ग्रेटर देन है ट्वेल्व, मतलब बारह से अगर ज़्यादा है दोनों में से एक भी फैक्टर, तो मेरा वो long column ही होगा। ओके, अगर दोनों लेस देन ट्वेल्व हैं तो short होगा, अगर इन दोनों में से दोनों या इनमें से एक भी लेस देन ग्रेटर देन ट्वेल्व है तो हमारा long column होगा। देखिए जैसे मैंने यहाँ पे दिखवाया both are greater than twelve तो हमारा होगा ही हमारा हंड्रेड टेन परसेंट ही हमारा long column होगा। या एनी वन ऑफ देम, अगर मेरा S R S R X is greater than twelve और S R I less than twelve, तब भी हमारा long column होगा, क्योंकि एक तो है इसमें ग्रेटर देन ट्वेल्व और यहाँ पे भी एक ग्रेटर देन ट्वेल्व है, तब भी हमारा एल वाई long column ही होगा, L R X Y. Okay, तो फ्रेंड्स बस इतना ही था।